काफी ज़्यादा मीडिया कवरेज, पाकिस्तान और चाइना के विरोध के बीच भारत के जमो कश्मीर के सिनगर में G20 समिट की टूरिजम वरकिंग ग्रूप के ओपर मीटिंग आज स्टार्ट हो गई है एंड इस मीटिंग से रिलेटेड कुछ बहुती बड़ी अपडेट्स आ रही हैं अब क्योंकि ये मीटिंग जमो कश्मीर में हो रही थी जिसको कई सारे देश डिस्पूटर मानते हैं ऐसे में भारे सरकार को भी आखरी मौके तक नहीं बता था कि कौन सा देश अपना प्रेजेंटेटिव बेजता है और कौन सा नहीं लेकिन अब क्योंकि आज मीटिंग स्टार्ट होनी थी क्योंकि आज 22 में ये हैं सभी देशों के डेलिगेट्स को वहाँ पर प्रेजेंट रहना था ऐसे में अब ये सामने आ गया है कि कौन सा देश वहाँ पर प्रेजेंट है और कौन सा नहीं सबसे पहले तो आपको ये बता दूँगी सेनगर में जो G20 समिट हो रहा है उसमें 25 देशों से कुल 150 डेलिगेट्स हिस्सा ले रहे हैं जो G20 देश हैं उनके 60 डेलिगेट्स इस मीटिंग में हिस्सा ले रहे हैं लेकिन इसके साथ ही कुछ Special Guest Countries के डेलिगेट्स भी इस मीटिंग में आये हैं दरसल रिपोर्ट्स ये निकल करा रहे हैं कि भारत ने अपने कुछ मित्र देशों को भी सेनगर जमुकश्मीर में ओने वाली G20 की मीटिंग्स में इन्वाइट किया है उनको Special Invites Guest Countries का जा रहा है अब उनके नाम फिलाल मीडिया को तो नहीं बताये गए हैं लेकिन इस तरह की रिपोर्ट्स निकल करा रहे हैं कि ये देश भारत के परोसी देश और कुछ Middle East से देश हो सकते हैं आज से सिनगर में ये G20 Summit का सेशन स्टार्ट हो गया है और अब ये मीटिंग्स सिनगर में अगले तीन दिन तक चलेंगी चाइना के बारे में तो सब को पता था कि चाइना इस मीटिंग में नहीं आ रहा है चैना ने तो खुद घोशना करके अधिकारिक तोर पर इस मीटिंग को जमो कश्मीर में रखवाने का विरोध भी किया था लेकिन टर्की और साओधी अरब ने एंड मोमट पर ये मीटिंग अटेंड नहीं किया है मीटिंग से कुछी दिन पहले सभी G20 से देशों को अपने डेलिगेशन की रेजिस्ट्री करवानी थी ये बताना था कि उनकी तरफ से कितने मेंबस का डेलिगेशन जमो कश्मीर में आना है ताकि भारती सरकार उनके डेलिगेशन के लिए उसी के एकॉर्डिंग इंतजाम करके रखती खबर निकल कर आ रही है कि टर्की और साओधी अरव इन दोनों देशों ने ये रेजिस्ट्री नहीं करवाई थी एजिप्ट पिछले कुछ सालों से भारत के काफी करीब आ गया है ऐसे में भारती सरकार ने स्पेशल इन्वाइटी जेस्ट के तौर पर एजिप्ट को भी जमो कश्मीर में आनाली इस G20 की मीटिंग के लिए इन्वाइट किया था लेकिन एजिप्ट ने भी भारत की रिक्वेस्ट कबूल नहीं की और इस इवेंट के लिए रेजिस्टर नहीं किया भारती सिरकार को ये चीज पहले ही पता थी कि इन तीन देशों ने रेजिस्टर नहीं किया है लेकिन एज़ेप्ट, टर्की और साओदी अरब की सिरकारों ने चाइने की तरह कुछ भी अधिकारी गुशना नहीं की थी जिसके चलते पिछले कल यानि end moment दक भर्टी सिर्कार द्वारे ये कोशिश की जा रही थी कि Egypt, Turkey और साओधी अरब की तरफ से at least एक छोटा सा delegation इस meeting को attend कर ले लेकिन ना ही Turkey माना, ना साओधी अरब और ना ही Egypt तीनों देश नहीं पहुँचे तीसरी बड़ी अपडेट ये निकल करा रही है कि पाकिस्तान की अपील के बावजूद कई सारे मुस्लिम देश ऐसे भी थे जिन्होंने G20 मीटिंग के लिए जम्मु कश्मीर में अपना delegation भेजा है इंडोनेशिया, बांगलादेश, ओमान और UAE ये चार मुस्लिम देश थे जिन्होंने जम्मु कश्मीर में अने वाली G20 की मीटिंग्स में अपना delegation भेजा है इंडोनेशिया तो G20 का फुल फ्लेश्ट मेंबर है बाकी बांगलादेश, ओमान और UAE यानि United Arab Emirates ये तीनों भारे सिरकार की तरफ से Special Invites यानि Special Guests थे जो नहीं आने वाले देश हैं उनमें चाइना और टर्की के नाम से हरानी नहीं हुई लेकिन साओधी अरब और एजिप्ट ने जम्मु कश्मीर में अना ली G20 की स्मीटिंग को बॉयकॉट किया इसके उपर हरानी हो रही है क्योंकि साओधी अरब की सिरकार भी भारते सिरकार के साथ बहुती अच्छी टर्म्स के उपर है दोनों देशों के बीच Defense Tries लगतार मजबूत हुए हैं और इंडे नेवी तो आज की डेट में कोची में साओधी अरब की नेवी के पचपन कैड़ेट्स को 24 दिन की ट्रेनिंग भी दे रही है फिर भी साओधी अरब ने भारत नहीं पाकिस्तान को चुना सेम चीज एजिप्ट ने भी की जिसको भारत ने COVID-19 की वैक्सिन्स गेहूं सब कुछ दिया लाइफ सेविंग ड्रक्स भी दिये और इस साल 26 जनवरी के दिन एजिप्ट के प्रेजिडेंट को भारती सिरकार ने गैस्ट के तौर पर इन्वाइट किया था साथ में भारत और एजिप्ट ने अपने टाइस को अलिवेट करके हाली में स्ट्रेजिक कर दिया था तबी तो भारत ने एजिप्ट को इतनी इजद बख्षी और G20 मीटिंग में इन्वाइट किया लेकिन एजिप्ट ने भी भारत और पाकिस्तान में से पाकिस्तान को चुना यानि ये कभी नहीं सुद रहेंगे